शिम्ला में आज इसाई समुदाये ने बड़ा दिन यानी क्रिस्मिस धूमधाम से मनाया वही क्राइस चर्च में भी क्रिस्मिस मनाया गया इसाई धर्म के लोग में भी खासा उसा देखने को मिला वही चर्च में प्राथना सभा के साथ साथ प्रिति भोज की विवस्था भी की गई चर्च के पादरी सोहनलाल ने बताया कि पूरे विश्व में 25 दिसंबर क्रिस्मिस के रूप में मनाया जाता है इसी तरह एतिहासिक रिच मैदान पर स्थित क्राइस चर्च में भी क्रिस्मिस दूमधान से मनाया गया साथ ही उन्होंने बताया कि इश्व मसेह ने 2000 साल पहले मानव शरीर में जनम लिया था उनके जीवन को याद करते हुए कहा कि इश्व ने लोगों की भलाई के काम किये और ऐसे लोगों की साहिता की जो समाच से ठुकराए हुए थे उन्होंने बताया कि इश्व ने यही सिक्षा दी है कि हमें हमेशा एक दूसरे की भलाई करने चाहिए वही बताया कि जिस तरह हर चीज का महतव होता है उसी प्रकार क्रॉस और स्टार का भी अपना महतव है प्रभुश मसी को जिसने 2000 साल पहले इस पृतिव पर मुनुश्य देधारन के थी और उनको जीवन को याद करते हैं जो उनके सेपकाई के कारियत थे जिसमें उन्होंने लोगों की बलाई के लिए काम किये जो बिमार थे उनको चंगाई दी जो बी कोडी थे उनको चंगाई जो अंदे थे, उनको आंके दी, और खास करके वो लोग जो समाज के तुकराए हुए थे, जिनका कोई साहरा नहीं था, उनके साथ वो खड़े हुए, और उनकी शिक्षा भी यही रही अपने शिशों के लिए कि जैसे परमेश्वर हम से प्रेम करता है, हमें भी एक दूसरी स के लिए कारे करने हैं, हमें अपनी ही इच्छा पुरिती के लिए नहीं, कि जैसे प्रविश्मसी कहता है, कि जो भी मेरे पीचा आना चाहिए, अपने कुरूस उठाए, कुरूस का मतलब है, जो इंग्लिश का लेटर आई है, मैं, जो हम हर बार कहता है, अपनी खुदी को म करें, ताकि जिसे जो करप्शन है, बुराइयां है, वो तब खत्म हो सकती है, जब हम एक दूसरे से प्रेम करेंगे, एक दूसरे की सेवा करेंगे, एक दूसरे के साथ हम मिलकर आगे बढ़ेंगे. जहां क्रॉस मैं से हमको जोड़ता है वही स्टार सही मार्ग में ले जाने का काम करता है आदर शिमाचल के लिए शमला से कीरन की रिपोट